आप देख रहे हैं Kahani Kursi Ki और अब बात करते हैं किसान आंदोलन पार्ट टू की, जो फिलहाल रुका हुआ है हरियाणा और पंजाब के बॉर्डर पर, जिसे हम शंभू बॉर्डर कहते हैं। और वहां खट्टर सरकार डटी हुई है कि इन किसानों को बॉर्डर पार तो हम नहीं करने देंगे। शंभू बॉर्डर पर एक बार फिर आंसू गैस के गोले दागे जा रहे हैं, प्रदर्शनकारियों का जत्था आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा है और इसके बाद एक बार फिर पुलिस पूरे एक्शन में है। पुनीत परींजा हमारे संवाददाता कल से ग्राउंड पर हैं और आपके लिए बड़े खतरे के बीच से रिपोर्ट भी भेज रहे हैं। पुनीत परींजा की रिपोर्ट देखिए।
एक बार फिर से शंभू बॉर्डर पर आप देख सकते हैं कि जो आंसू गैस के गोले हैं वो फिर से चलने शुरू हो चुके हैं। ये तस्वीरें आप सामने देख रहे हैं। जैसे ही किसान आगे बढ़ते हैं उसके बाद जो है जो पैरामिलिट्री फोर्स लगी है उनके द्वारा यहाँ पर जो गोलाबारी का जो है वो लगातार यहाँ पर टीयर गैस जो है वो छोड़े जा रहे हैं। ये देख सकते हैं आप ये किस तरह से टीयर गैस बढ़ रहे हैं और वो सामने किसान आपको पीछे हटते हुए यहाँ पे दौड़ते हुए नजर आ रहे हैं वहां पर, क्योंकि लगातार टीयर गैस इतने ज्यादा वहां पर छोड़े जा रहे हैं कि वहां पर रुक कर सांस लेना जो है काफी मुश्किल होता है। ये आप तस्वीरें सामने देख रहे हैं और ये लगातार यहाँ पे इस वक्त जो है हालात जो हैं वो काफी तनावपूर्ण जो है वो बने हुए हैं। आप तस्वीरें देखिए यहाँ पे और लगातार जो है जो फायरिंग जो है जो टीयर गैस जो है वो चलाए जा रहे हैं वहाँ पर पैरामिलिट्री फोर्सेस की तरफ से। और ये सामने आप देखेंगे तो पूरा जो इलाका है वो धुएं से जो है वो भर गया है। ये आप सामने तस्वीरें देख रहे हैं, पूरा इलाका जो है वो धुएं से भर गया है। जैसे ही वहां पर जो बैरिकेड्स लगे हुए हैं उनके पास जाने की कोशिश की जाती है तो तुरंत जो है वो गोलाबारी जो है वो शुरू हो जाती है। जो टीयर गैस है वो वहां पर छोड़ने शुरू कर दिए जाते हैं। ये आप तस्वीरें देख सकते हैं कि सामने भी ये टीयर गैस यहाँ पर खेतों के बीच में गिरा है, क्योंकि कुछ लोग यहाँ से जाने की कोशिश जो है वो कर रहे थे। ये आप तस्वीरें जो है वो देख रहे हैं और यहाँ पे, अ, जो है लगातार इस तरह के जो यहाँ पे तस्वीरें जो हैं वो आप देख रहे हैं। और इस वक्त यहाँ पर जो हालात हैं वो काफी तनावपूर्ण जो है वो बने हुए हैं। ये आप तस्वीरें यहाँ पे देखिए, हालात जो हैं वो काफी तनावपूर्ण बने हुए हैं यहाँ पे। और इस वक्त किसान भी जो है वो पूरी तैयारी के साथ जो है आज कुछ जो है आगे बढ़ने के पूरे मूड में नजर आ रहे हैं। जैसे कि यहाँ पर पानी के जो है ट्रैक्टर हैं वो यहाँ पर लाकर खड़े किए गए हैं। उसके अलावा जो है यहाँ पे, अ, पाइप्स जो है वो लगाई गई हैं और उसका मकसद ये है कि ये जो पानी की पाइप्स हैं जैसे ही वहां से टीयर गैस आता है उसको किस तरह से बुझाया जाएगा। ये देख सकते हैं आप, ये सामने जैसा कि मैंने बताया था कि आपको ट्रैक्टर से पानी की बौछार जो है वो की जा रही है, जहाँ की जो आंसू गैस का जो गोले से जो इस तरह का वहां पर जलन जो होती है उसके, उसको कैसे रोका जाए, उसके छिड़काव से ये सब यहाँ पर अब इसको रोका जा रहा है। ये आप तस्वीरें देख सकते हैं। और इसी तरह से आज किसान भी पूरी स्ट्रेटेजी के साथ आगे बढ़ रहे हैं। वो ये चाहते हैं कि आज किसी भी तरह से यहाँ से आगे बढ़ा जाए।
तो आप ये देख रहे थे थोड़ी देर पहले की रिपोर्ट पुनीत पर पुनीत परींजा की। कल जैसे ही हालात देखिए शंभू बॉर्डर अब अभी पर अभी भी जो है वो बने हुए हैं। एक फर्क 2021 वाले आंदोलन में और इसमें एक बड़ा साफ है, इसमें केवल पंजाब के किसान संगठन शामिल हैं। उसमें पंजाब के भी थे, हरियाणा के भी थे, बहुत बड़े बड़े संगठन हरियाणा के थे, फिर उसमें एमपी के भी लोग आ गए थे, उसके अंदर पश्चिमी उत्तर प्रदेश के लोग भी आ गए थे। इस बार ऐसा कुछ नहीं है, ये केवल पंजाब के कुछ किसान आंदोलन, कुछ किसान संगठन हैं, उन लोगों ने बाकी लोगों से राय मशवरा किए बगैर इस वक्त दिल्ली कूच का ऐलान कर दिया और इसीलिए बाकी संगठन उनके साथ नहीं है, बल्कि कुछ तो नाराज भी हैं। भले ही वो ऑन रिकॉर्ड आकर के कहते हैं कि नहीं तो हमारे भाई हैं, इनकी मांग हमारी मांग एक है, हम इनके साथ खड़े हो जाएंगे जरूरत पड़ी तो, लेकिन वो इस बात से नाराज हैं कि आपने बगैर पूछे ऐसा ऐलान क्यों कर दिया। क्योंकि इससे देखिए उनकी जो, उनका जो ग्राउंड है, उनकी जो मांगे हैं, उसका आधार कमजोर होता है कि आप हर बार जो है बस ले अपना ट्रैक्टर ट्रॉली उठाए और चल पड़ेंगे दिल्ली की ओर। ऐसा होता नहीं है। सरकार है, कोई तंत्र है, एक सिस्टम है और आपकी बातचीत सरकार से चल रही है। यहीं जो लोग बैठे हुए किसान, इनसे आप बात कीजिए, हमारे रिपोर्टर इनसे बात करते हैं, वो क्या कहते हैं, सरकार हमसे बात करे। अरे सरकार तो बात कर रही थी भाई, अभी भी कर रही है। सरकार कह रही है अभी भी हम बात ही करने के लिए कह रहे हैं आपसे, लेकिन आपने रात को रात को दो तीन घंटा, दो तीन बजे तक बात चली, उसके बाद सुबह आपने ट्रैक्टर उठाया और आप चल दिए। बहुत लोग कहेंगे, हम लोगों को कहेंगे आप लोग क्या बात करते हैं, किसान विरोधी हैं। वो किसान नहीं है जो बाकी लोग बैठे हुए हैं, और क्यों नहीं वो लोग इस बार जुड़ गए आपके साथ जो पिछली बार थे, वो क्यों इंतजार कर रहे हैं इस बार? क्योंकि वो भी जानते हैं कि एक तरीके से बात हो सकती है, ऐसे नहीं हो सकता कि आप हर पार जो है धक्का पेल करेंगे कि नहीं अभी मानो माई वे और हाईवे। ये इस वक्त उनकी सोच लग रही है, लेकिन ऐसा काम होता नहीं। और सरकार ने भी ठान लिया कि भाई बहुत हुआ पिछली बार, इस बार तो बिल्कुल हम ये बर्दाश्त नहीं करने जा रहे हैं। हाँ, कोई बहुत सख्ती नहीं की जाएगी, लेकिन ऐसी नाजायज मांगे नहीं मानी जाएंगी। सरकार बार बार ये कह रही है जो मुमकिन है हम देंगे, आप आइए, हम दोबारा फिर से आपसे बात करते हैं। फिर कहा है केंद्रीय मंत्री ने, कृषि मंत्री ने एक बार फिर से इस बात को दोहराया है। फिर जरा पुनीत परींजा के पास हम चलते हैं। पुनीत, कल तो बड़ा हंगामा था, कल तो ड्रोन भी जो है वो आंसू गैस के गोले गिरा रहे थे और लगातार ट्रैक्टर बांध बांध कर जो है बैरिकेड खींचने की कोशिश हो रही थी। आज बताइए क्या आलम है?
देखिए सौरभ, आज जो है किसानों ने भी अपनी स्ट्रेटजी जो है वो चेंज की है। सबसे पहले आज यहाँ पर पतंग जो है वो उड़ाए जा रहे हैं आकाश में, क्योंकि कल ड्रोन जो है वो आंसू गैस के गोले छोड़ रहा था, लिहाजा ड्रोन उनके पास ना आ पाए, इसलिए काफ़ी बड़ी संख्या में यहाँ पर पतंग जो है वो लगातार आकाश के अंदर उड़ाई जा रही है। उसका मकसद यही है कि या तो ड्रोन जो है उसके पतंग के अंदर फंस जाएगा, उसके जो पंखे होते हैं वो उसकी चपेट में आएंगे तो वो ड्रोन नीचे गिरेगा या फिर वो ड्रोन उड़ाएंगे ही नहीं। और दूसरा जो है आज वहाँ पर ट्रैक्टर जो है वो काफ़ी बड़ी संख्या में, कल तो ट्रैक्टर आगे जा रहे थे और स्लैब को खींच कर लेकर आ रहे थे, लेकिन क्योंकि वो जो स्लैब थे वो कच्चे थे लिहाजा उनको खींचा गया, लेकिन आगे तो कंक्रीट के स्लैब बनाए गए हैं जिसके अंदर आरसीसी सीमेंट जो है वो भरा गया है, उनको तोड़ पाना बेहद मुश्किल है। लिहाजा आज स्ट्रेटजी में इन्होंने बदलाव किया है और यहाँ पर अब जो आगे जो मेन एक्शन है वहां पर मीडिया को या कैमरा को बिल्कुल भी जाने नहीं दिया जा रहा है। आज ये भी एक उनकी स्ट्रेटजी का ही एक हिस्सा है, वहां पर बिल्कुल भी मीडिया को वहां पर नहीं जाने दिया जा रहा है।
अरे पुनीत, ये बताइए, देखिए अभी तस्वीर चल रही है, हमने देखा कुछ ट्रैक्टरों के आगे, कुछ कुछ ट्रैक्टर के आगे कुछ पतरे जैसे जो है वो लगे हुए थे, कनाडा लिखा हुआ है उनके ऊपर, आपने भी गौर किया होगा।
और वहीं पर ये ट्रॉली जो है ट्रैक्टर, जी एक्चुअली यहाँ पर जी बिल्कुल बिल्कुल, यहाँ पर ये तो यहाँ पर अमूमन यहाँ पर सभी ट्रैक्टर के आगे यहाँ तो कनाडा का झंडा मिलेगा, यहाँ आगे कनाडा लिखा रहेगा, क्योंकि एनआरआईज बहुत ज्यादा है। एक पंजाब के अंदर एक चलन है कनाडा जाने का, ये एक अलग है।
kisan andolan है।
लेकिन उसके अलावा सौरभ इसमें यहाँ पर ये है कि ये जो ट्रैक्टर हैं इनके साथ बड़े बड़े पानी के टंकर जो है वो रखे गए हैं, और जैसे ही टीयर गैस का यहाँ पर इस्तेमाल होता है उसके बाद बड़े बड़े पाइप जो है उनका एक जाल बिछा दिया गया है वहाँ पर पूरी तरह से, और वो जैसे ही वहां से टीयर गैस आता है उसके बाद जैसे एंटी स्मोक गन जो होती थी जो दिल्ली की सड़कों में प्रदूषण को कम करने के लिए किया जाता था, ठीक उसी तर्ज पर यह बनाया गया है। और यहाँ पर जैसे ही ड्रोन का जब वहां पे आंसू गैस या टीयर गैस आता है उसके बाद जब से उसका स्मोक निकलता है उसको वहां पर छिड़काव करना शुरू कर दिया जाता है ताकि उसका जो धुआं है उसका असर जो है वो खत्म हो जाए।
ठीक है,
उसके अलावा जो बड़े बड़े ग्लासेस हैं जिससे पूरा चेहरा जो है, आंखें जो है उसको कवर किया है, कुछ केमिकल जो है वो चेहरे पर लगाए गए हैं ताकि जो आंसू गैस है उसका असर ना हो।
लेकिन ये बात आपने कमाल बताई कि ट्रैक्टरों के आगे कनाडा के निशान, कनाडा के झंडे बांध करके लोग चल रहे हैं।
और इस बार जो है वो पूरा झुंड ना जाकर पांच पांच सात सात की
बताइए जरा, सब भारत सरकार से कम मांगे मनवाने के लिए और झंडे कनाडा के हैं, और कनाडा के वहां पर ऐसा लग रहा है कि वो स्टील के जो एल्यूमिनियम के जो है वो पतरे लगा रखे हैं। बहरहाल एक भी जो बात अभी कर रहे थे आप, बता रहे थे आपको वो कि पुनीत की ड्रोन से जो है पुलिस जो है, क्योंकि लंबा फासला है और भीड़ है लंबी, पीछे काफी मीटर तक, कई सौ मीटर तक किसान हैं, तो उनके बीच में जाकर के ड्रोन के जरिए टीयर गैस का शेल गिराया जाता है कि वो भीड़ हट जाए, भीड़ तितर बितर हो सके। तो पुलिस ने जो है इस बार एक नया तरकीब निकाली, तो कल एक दिन के अंदर किसानों ने भी अडेप्ट कर लिया इसको। अब पतंग उड़ाई जा रही है, पतंग पतंग से, ताकि ड्रोन को हिलाया जा सके, ड्रोन को डिसेबल किया जा सके। वो भी कैमरे पर शूट किया है पुनीत ने, देखिए जरा।
एक बार फिर से शंभू बॉर्डर पर आप देख सकते हैं, ये आप देख सकते हैं कि ट्रैक्टर के ऊपर जो है ये पानी के टैंकर जो है वो रखे गए हैं, पाइप्स जो हैं वो लगाई गई हैं। आज आप ये देखिए ये पाइप्स हैं ये लगाई गई हैं। दरअसल ये सब जो है ड्रोन जब धुआं छोड़ता है तो उससे कैसे बचा जाए और उससे पानी की बौछार जो है वो की जाएगी। ये तमाम जो इंतजाम हैं ये आज के यहाँ पर शंभू बॉर्डर पर किए गए हैं। और एक जो चिकनी मिट्टी होती है उसका लेप भी यहाँ पर काफी लोगों ने अपने फेस पर किया है ताकि ये जो उसका जो असर है वो कम हो जाए। बहरहाल अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर काफी ज्यादा, क्योंकि अब आज जो है किसान आर पार की लड़ाई के मूड में यहाँ पर नजर आ रहे हैं, लिहाजा जो बोरियां हैं उनको गीला किया जा रहा है, उसको भिगोया जा रहा है ताकि जब ड्रोन से आंसू गैस का गोला छोड़ा जाता है उसका असर जो है वो कम हो। आंखों में उसकी जलन बहुत ज्यादा होती है, लिहाजा जो है प्रोटेक्शन ग्लास जो है वो भी यहाँ पर लगाए गए हैं। तो ये आप तस्वीरें इस वक्त आप देख रहे हैं। और सबसे ज्यादा जो है दिलचस्प है कि यहाँ पर किसान आज पतंग जो है वो लगातार उड़ा रहे हैं। ये आप देखिए, ये सामने आप देखेंगे पतंगे जो हैं वो उड़ाई जा रही हैं। उसका मकसद यही है कि जो ड्रोन लगातार यहाँ पर उड़ान भर रहे हैं, चाहे वो कैमरे वाले ड्रोन हैं, चाहे वो दूसरे ड्रोन हैं जिससे आंसू गैस के गोले छोड़े जा रहे हैं, उसको कैसे टारगेट किया जाए, उसको कैसे हिट किया जाए पतंग की मदद से, ये ये इसी का एक हिस्सा है कि ये पतंग यहाँ पर आज उड़ाए गए हैं। दूसरी तरफ अगर आपको मैं तस्वीर दिखाऊं तो किसान जो है वो धीरे धीरे फिर एक बार जो बैरिकेड्स हैं उसके काफी करीब जो है वो पहुंच चुके हैं। यहाँ पर आप तस्वीरें देखेंगे तो ये इससे आगे जो है वो बैरिकेड है और उसके काफी जो है समीप जो है पहुंच चुके हैं। और पानी जो है जो ये लगाए गए हैं, ये पाइप्स जो हैं उसका आप देखेंगे तो ये काफी करीब जो है इनको लेके जाया गया है। तो हर तरह की टेक्निक जो है वो फार्मर्स भी यहाँ पर अपना रहे हैं ताकि आज किसी भी हालत में यहाँ से जो दिल्ली है उसका, उसके पास जाया जाए। तो पूरा ज़्यादा काफ़ी ज़्यादा क्राउड यहाँ पर आपको नजर आएगा। जैसे जैसे जो वीडियो है वो भी सामने आए हैं, उसके बाद पंजाब के काफ़ी जगह से जो किसान हैं वो अब यहाँ पर इकट्ठा होना शुरू हो चुके हैं।
तो पुलिस ड्रोन उड़ा रही है, किसान पतंग उड़ा रहे हैं, लेकिन हालात अभी वैसे के वैसे ही हैं जैसे कल थे। आ, ये तय कर लिया है खट्टर सरकार ने कि यहां हरियाणा का बॉर्डर तो पार करने नहीं दिया जाएगा इन किसानों को।
देखिए, मुझे लगता है कि अब कम से कम ये सबको स्पष्टता हो रही है कि इस आंदोलन को जिस तरह से किसानों का साथ मिलना चाहिए था वो नहीं मिल रहा है, नंबर एक। नंबर दो, ये कुछ लोगों की जिद है, उनका अहंकार है, उनकी अकड़ है। ये हो सकता है कि आप ये कहें, कोई उसके पक्ष में हो सकता है, जैसे जो इकोनॉमिस्ट होंगे, जो एग्रीकल्चर जानते हैं, जो देश की अर्थव्यवस्था जानते हैं, खजाने में कितनी रकम आती है वो जानते हैं, वो कहेंगे भाई एमएसपी गारंटी कानून लागू नहीं हो सकता है। तो अब नया कहा जा रहा है कि भाई ठीक है, सरकार न खरीदे, कोई भी खरीदे उससे नीचे न ले। लेकिन इसका मतलब तो ये हुआ ना कि सरकार किसी भी इंडिविजुअल किसान के अधिकार में दखल दे। वो अगर किसान कह रहा है कि नहीं हमको किसी को बेचना है तो कहेगी ना पहले इसको ये रेट तय कराओ उसके बाद बेचो। क्या हम लोग उस लाइसेंस राज में और ज्यादा किसान को बांधना चाह रहे हैं? और एक बात जो बार बार होती है कि 1991 में इस देश के उद्योगपतियों, इस देश के आम लोगों को, और बड़ी अच्छी बात किसी ने कही कि भाई ट्रैक्टर भी नहीं मिलता था पहले जब तक लाइसेंस राज था, ट्रैक्टर लेने के लिए महीनों चक्कर लगाना पड़ता था। आज देखिए कितने ट्रैक्टर हैं कि पंजाब के हर घर से ट्रैक्टर आ रहा है। सवाल यहां यह है, किसान स्वतंत्र होंगे, मुक्त होंगे, उनको उपज तय करने का कीमत अधिकार मिलेगा या वो ये सब करेंगे? और इसमें जो ज्यादा चिंता की बात है, जब कनाडा का झंडा लगा होता है, कनाडा से लिंक दिखते हैं, कोई कहता है कि खालिस्तान से किसी तरह का कोई संबंध है, हालांकि अभी तक इस बार कुछ ऐसा नहीं दिखा है, लेकिन जब ये सब दिखता है तो लगता है कहीं चुनाव के पहले भारत जैसे लोकतंत्र में जिसका दुनिया लोहा मान रही है, कहीं उसको कुछ अस्थिर करने की साजिश है क्या? और उसमें हमारे जैसे लोगों की चिंता यह है, डर यह है कि पंजाब का वो नौजवान जो इतना ऊर्जावान है, इतनी असीमित ऊर्जा से, प्रतिभा से वो संपन्न है, उसको सड़क पर इस तरह से स्टेट के खिलाफ खड़ा किया गया है, ये खतरनाक है, ये ज्यादा बड़ी चिंता की बात है।
ठीक है, मांग के बारे में जो बार बार सब बता रहे हैं कि ये मांग जो है अव्यवहारिक मांग है, इम्पॉसिबल मांग है, इसको मान लेना जो एमएसपी पर आ, कानूनी गारंटी की बात है। कल आपने थोड़े से आंकड़े दिए थे, आज मैं और थोड़ा डिटेल में बता देता हूं। देखिए, भारत के अंदर ये फाइनेंशियल ईयर 2020 की बात मैं कर रहा हूं, भारत के अंदर जितनी भी उपज होती है, खाद्यान्न की जितनी भी उपज है, उसकी टोटल वैल्यू है 40 लाख करोड़, 40 लाख करोड़। एमएसपी पर जिन 24 क्रॉप्स की को एमएसपी दी जाती है फसलों को, अगर केवल उनकी उपज की बात करेंगे जिन पर एमएसपी लगती है तो वो 10 लाख करोड़ है। तो आइए हम इन्हीं 10 लाख करोड़ की बात कर लेते हैं। अब आप सोचिए, भारत सरकार का 2023-24 के अंदर पूरी भारत सरकार का टोटल एक्सपेंडिचर, टोटल खर्चा पूरे देश में वो 45 लाख करोड़ है। और आप चाह रहे हैं कि एमएसपी वाली फसलें तो 10 लाख करोड़ पड़ेंगी और पूरी फसलों की बात करेंगे तो 40 लाख करोड़ पड़ेंगे। क्या मुमकिन है? बाकी सारा काम सरकार छोड़ देगी, केवल फसल ही खरीदेगी। और फसल तो अभी भी खरीदी जा ही रही है ना एमएसपी पर।
देखिए, अब इसमें मैं आपको बताऊँ, कई सारी इसमें बातें आती हैं। एक बात जो आप अभी कह रहे थे, तो अगर इस तरह का एमएसपी लागू किया जाता है तो पहली बात यह कि पाँच ट्रिलियन रुपीस का, का जो भार है वो पड़ेगा, तो एक तो वो अफोर्ड नहीं किया जा सकता। इसका सिर्फ यही नहीं है कि ये अफोर्ड नहीं किया जा सकता, इसको लेकर बहुत सारी प्रॉब्लम्स आएंगी। जब आप फसल के लिए एम जो एमएसपी कर देंगे तो उसी तरह की फसलें उगाई जाएंगी जो एमएसपी के अंदर आती।
पंजाब में वही हो रहा है, आप पानी पिला पिला के चावल उगा रहे,
आप खुद सोचिए, तो आप उस मराठवाड़ा में जहां पानी नहीं है आप कपास उगाते हैं। कपास इसलिए उगाते हैं ताकि इस तरह का फायदा हो। देखिए, और दूसरा ये होगा कि आपको बहुत सारी प्रॉब्लम सरकार को आएगी। एक तो डब्ल्यूटीओ में आप फंस जाएंगे जाके, क्योंकि आप इस तरह की सब्सिडी दे रहे होंगे।
वो कह रहे हैं डब्ल्यूटीओ से हट जाओ,
उससे भी बाहर आ जाओ।
<laughs> मैं बता रहा हूँ वो फंसेंगे।
फ्री ट्रेड एग्रीमेंट से हट जाओ।
मैं उससे आगे बता रहा हूँ, सपोजली आपने इतना सारा एक ही तरह की फसल कर दी जो कि बिक नहीं रही है, सरकार मतलब जो है वो बिक नहीं रही है, कोई खरीदने वाला नहीं है, तो सरकार को ऑब्वियसली वो खरीदना पड़ जाएगा अगर इस तरह का कानून हुआ तो उसका करेंगे क्या? और ऐसे में जब इस तरह के एमएसपी पे आप खरीदेंगे तो बेचेंगे कहाँ? क्योंकि विदेश का जो मूल्य होगा, अगर एक्सपोर्ट भी करना होगा तो मूल्य ऊपर चला जाएगा। दूसरा, आपके यहाँ खुद महंगाई बढ़ेगी जब आप इस तरह की एमएसपी पे खुद खरीदेंगे। तो इसके ऐसा नहीं कि इसके सोल्यूशन नहीं दिए गए अलग अलग टाइम में।
अरे मैंने देखिए इसी दोनों तरफ का तर्क देना चाहिए, मैंने इस पर
मैं मैं दूसरा के भी दे रहा हूँ कि इसके सोल्यूशंस भी दिए गए हैं, ऐसा नहीं है। एक तो सोल्यूशन जो प्रधानमंत्री जो किसान सम्मान योजना है कि उसमें ये कहा जाता है, ये सोल्यूशन सुझाया गया जो कृषि जो को देखते हैं, जो फाइनेंस को देखते हैं कृषि के, वो ये कहते हैं कि जो डिफरेंस हो, और ऐसा नहीं है कि ये जो मैं बात बोल रहा हूँ ये लागू नहीं हुई, कई जगहों पे ये लागू है हमारे ही राज्यों में, कि जो डिफरेंस हो एमएसपी और उसके बीच में, वो डिफरेंस सरकार दे दे, भावांतर वाली स्कीम।
भावांतर,
दूसरा उसका ये है कि आप किसान के लिए इंश्योर कर दीजिए उसकी इनकम, जो कि अभी किसान सम्मान निधि वाला मामला है। तो ये दोनों, देखिए मैं ये बोल रहा हूँ कि ये चीजें हैं जो प्रैक्टिकल हैं, ये प्रैक्टिकली की जा सकती हैं, ये इसके फॉर्मूला दिए हुए हैं, इसका सारा कुछ।
वो वो पेंशन मांग रहे हैं दस हजार रुपया महीना। नहीं, लेकिन दस हजार रुपए हर किसान को पेंशन मिले। आ, मनरेगा में मनरेगा में आ, अभी तक तो जो काम होता है वो मजदूर को उसकी दिहाड़ी मिलती है। वो वो कह रहे हैं कि इसमें किसानों को भी शामिल करो मनरेगा में, क्या ये पॉसिबल है?
देखिए, वो मैं जो फॉर्मूला बता रहा हूँ वो क्योंकि उसकी आंकलन किया गया है, उन सब में ये देखा गया है कितना एक्सपेंडिचर होगा। ये फॉर्मूला जो मैं आपको बता रहा हूँ ये मैं नहीं दे रहा हूँ, ये नीति आयोग और बाकी सबके फॉर्मूले।
अरे एक किसान नेता ने ये बताया, उन्होंने कहा कि ये तो आप लोग हमारी मांग ही जो है गलत तरीके से पेश कर रहे हो। हम ये कब कह रहे हैं कि हमारी सारी खरीद जो है वो सरकार करे? हम ये नहीं कहते। हम ये कहते हैं कि आप कानून बना दीजिए कि ये जो मान लीजिए गेहूं है, ये दो, ये ढाई हजार रुपए पे ही बिकेगा, इससे कम पे नहीं बिकेगा। तो मैंने कहा ये कानून तो एमएसपी का और क्या मतलब होता है? एमएसपी का तो यही मतलब होता है। बोले लेकिन ये कानून बन जाए कि ना कोई खरीद सकता है इस पे कम पे, ना कोई बेच सकता है, तो वो अपराध बना देंगे क्या इसको?
तो व्यापारी क्यों करेगा ऐसा?
नहीं, दरअसल दरअसल यही सबसे खतरनाक यही है, इस देश ने वो लाइसेंस राज देखा है कि कोई अपना ही गेहूं लेके एक जगह से दूसरे जिले में जाता था तो भी वो चुंगी वाले उसको पकड़ लेते थे।
अगर मैं व्यापारी हूं तो।
आप लेके निकल रहे हैं, किनारे बैरियर लगा के बैठे रहते थे। इस देश ने बहुत सी विसंगतियों को धीरे धीरे खत्म किया है। हमारे देश ने धीरे धीरे किसानों का जीवन बेहतर करना शुरू किया है। आप एक तरफ कह रहे हैं कि प्रति एकड़ पैदावार हम बढ़ाएंगे, हम गुणवत्ता बढ़ाएंगे, हम सबसे अच्छे बीज तैयार करेंगे, सीड हब बनाएंगे एशिया का, हम हम अपनी मिट्टी की जांच करके उसे और उर्वर बनाएंगे, हम अपने यहां तालाब खोदेंगे, अपनी जमीन का जो जल स्तर है उसको ऊपर करेंगे। हम एक तरफ इस वैल्यू एडिशन की क्वालिटी की बात करें, दूसरी तरफ हम क्या करें कि भैया गेहूं, धान या जितनी तेईस उपज है जो इसमें आ रहा हो उसको सरकार खरीदे। खरीद के क्या करेगी? उसके बाद हम ही लोग चलाएंगे। फलाना जगह एफसीआई के गोदाम में पानी बरस गया और वहां जगह नहीं थी तो सड़ गया, तो क्या हुआ? किसी शराब कारोबारी ने उसको खरीद लिया औने पौने दाम पर। फिर कोई बताएगा कि एफसीआई के गोदाम में साल में इतने लाख का गेहूं चूहे खा जाते हैं। यानी हम दुनिया भर के करप्शन और ये सब करके हम किसानों की इतनी मेहनत, इतना कुछ करने के बाद उन्हें हम एमएसपी भर देते हैं, उसके बाद सरकार भी अपना पैसा लगाए, यानी देश के संसाधनों का अनप्रोडक्टिव, जिसको हम कहते हैं ना, उसकी कोई उत्पादकता नहीं। हम देश को किस तरफ ले जाना चाह रहे हैं? हमें लगता है कि ये किसानों को बरगलाने की कोशिश है। और आप अगर ध्यान से देखें, एक दूसरा किसानों का वर्ग तैयार हो चुका है। इस देश में एक लाख के आसपास लोग हैं जो एफपीओ से जुड़े हुए हैं, जो अपनी उपज तय करते हैं, कितने में उगाएंगे वो तय करते हैं, मौसम देखते हैं और फिर बाजार भी तय कर लेते हैं और बताते हैं कि हम इतने में ही बेचेंगे।
जी जी।
तो मुझे लगता है कि एक तरफ वो प्रगतिशील किसान हैं जो आगे जाना चाहते हैं और एक तरफ वो है जिनको पीछे ले जाकर कुछ मंडी वाले, कुछ आड़तिये, कुछ कमीशन एजेंट और विशेष करके किसान संगठन इनकी दुकान चलाने की कोशिश।
जो।